आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद, आप देख रहे हैं Paigham TV. prime time में आज हम बात करेंगे रियासत महाराष्ट्र के शहर पूना की। पूना में मौजूद एक मेट्रो स्टेशन में आधी रात गए अचानक भयानक आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया, जिसके बाद देखते ही देखते यहाँ ट्रेन के मुंतज़िर अफराद में खलबली मच गई। उसके बाद आग फरो अमले ने यहाँ पहुँचकर आग पर काबू पा लिया। ताहम ये वाक़या किस कदर भयानक था, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की पूना से ये ख़ास रिपोर्ट।
आग है लगी हुई हर तरफ, यहाँ वहाँ जल रही है ये ज़मीं, जल रहा है आसमां।
ये हमारा देश हिंदुस्तान है। यहाँ वक्फे वक्फे से आग लगने के वाक़यात रोनुमा होते रहते हैं। कभी किसी दवाखाने को आग अपनी लपेट में ले लेती है तो कभी कोई स्कूल या होटल इसकी जद में आ जाते हैं। और अब तो सरकारी इमलाक भी आतिशज़दगी के वाक़यात से मुतासिर होने लगे हैं। आग में जलकर मरने का सिर्फ तसव्वुर ही इंतहाई होलनाक है, लेकिन जिस पर गुजरती है उसका क्या हाल होता होगा और फिर उसके प्यारों पर क्या गुजरती होगी, इस बात का अंदाज़ा वही लगा सकते हैं जिन पर यह आफत टूटी हो। इतवार के दिन आधी रात के करीब रियासत महाराष्ट्र के शहर पुणे में मौजूद मेट्रो स्टेशन में अचानक आग भड़क उठी। महात्मा फूले मंडाई मेट्रो स्टेशन में वेल्डिंग का काम जारी था। स्टेशन में कुछ लोग अपनी ट्रेन के आने का इंतज़ार कर रहे थे। रात होने की वजह से हर तरफ खामोशी का राज था। कहीं कहीं कुछ लड़के लड़कियां गर्म काफ़ी की चुस्कियां लेते हुए महू गुफ्तगू थे, तो कहीं लोग अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए बेताब दिखाई दे रहे थे कि अचानक वेल्डिंग करने से जो आग भड़की वो सीधे किसी स्पंज से टकराई, जिसके बाद यहाँ आग के शोले भड़क उठे। देखते ही देखते आसमान पर कसीफ धुआं फैलने लगा तो स्टेशन में मौजूद अफराद बेचैन हो गए और अपनी जान बचाने के लिए महफूज मुकाम की तलाश में इधर उधर दौड़ते देखे गए। जब आग फरो अमले को इसकी इत्तला मिली तो छह गाड़ियां यहां पहुंची। फायर फाइटर्स ने बड़ी मशक्क़त के बाद आग पर काबू पा लिया, ताहम किसी जानी नुकसान की कोई इत्तला नहीं मिली है। लेकिन यहाँ हमें समझने की ज़रूरत है कि तबाही फैलाने वाली आग जब भड़कती है तो उसे बुझाने के बजाय उस आग में फंसे अफराद के बचाव की अहमियत ज़्यादा हो जाती है। इस पर ध्यान देना ज़रूरी है। दफातर, होटलों, स्कूल्स, स्टेशंस व दीगर इदारों में गाहे बगाहे आग लगने के वाक़यात की रोकथाम ज़रूरी है। मुताल्लिक़ा हुक्काम को चाहिए कि वो आग पर काबू पाने और हंगामी सूरत हाल में बचाव पर शऊर बेदारी मुहिम का आगाज़ करें, क्योंकि जब एक बार आग लग जाती है तो फिर बचाव फौरी और सुरात से करना होता है और एक एक लम्हा बहुत अहम होता है। इसलिए आग से इंसानी जानें और इमलाक को नज़र आतिश होने से बचाने के लिए हुकूमत को अहम तरीन इक़दामात करने की ज़रूरत है, वरना सबको ये गीत दोहराना पड़ेगा जिसे मोहम्मद रफ़ी ने गाया है।
आग है लगी हुई हर तरफ यहाँ वहाँ जल रही है ये जमीन, जल रहा है आसमां।
आज रात्री साडे अकराचे सुमारास त्या ठिकाणी बेसमेंट ज्या ठिकाणी आहे ते ते कॉन्कोर्सचा एरिया आहे, त्या ठिकाणी वेल्डिंगचं काम चालू होता आणि वेल्डिंगचा काम चालू असताना ते त्या बाजूला एक जे फोम जे एसी डक्टसाठी वापरली जाते ती पडली होती आणि वेल्डिंगचा एक अंगार जे आहे ते जाऊन त्या अ, फोमवर पडला आणि फोमला आग लागली. त्यामुळे जे स्मोक आहे ते जास्त प्रमाणे वाढली. आगीचं प्रकरण एवढा प्रचंड न होता, परंतु ते फोम असल्यामुळे ते जे स्मोक.